Hello everyone, trueenglishclassesandjobupdates YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल से देख लिया है, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं gram sachiv exam. जो आने वाला gram sachiv exam है उसमें English के कौन-कौन से Topic हैं जो हमें पढ़ने चाहिए, कौन-कौन से Topic हैं जिन पर बार-बार हमें फोकस करने की ज़रूरत है, वो इस वीडियो में हम जानने जा रहे हैं। इसके अलावा मैं जो क्वेश्चन पिछले hssc exams में पूछे गए थे वो भी इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो इन सभी के आधार पर इसमें हम देखेंगे कि कौन-कौन से Topic है जो हमें पढ़ने चाहिए। पहली चीज़ तो मैं ये क्लियर कर देता हूँ कि भी कंपटीशन है वो काफ़ी टफ है, तो हमें Topic तो सारे ही पढ़ने हैं, लेकिन वो Topic इसमें हम देखेंगे जिनके ऊपर फोकस ज़्यादा करना है। तो लीजिए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो। तो जो सबसे पहला Topic है जो आपकी बार मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है, अ, क्लोजेस। क्लोज में आपको principal clause, subordinate, subordinate clause, coordinate clause, ठीक है, ये पिक आउट करने आते हैं। नाउन क्लोज कौन सा है, एडजेक्टिव क्लोज कौन सा है, एडवर्ब क्लोज कौन सा है, तो ये आपने बिल्कुल रट लेना है। अब की बार ये मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और यदि दूसरे Topic की हम बात करें that is modals, जिसके रूल आपने रट लेने हैं कि भी जैसे लेस्ट के साथ में क्या आता है, रादर के साथ में क्या आएगा। तो जो मोडाल्स है वो आपने अच्छे तरीके से, बिल्कुल बढ़िया तरीके से प्रिपेयर कर लेना है। और जो नेक्स्ट चैप्टर है that is phrasal verb. Phrasal verb ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है, जैसे सी ऑफ, यानी वर्ब के बाद में कोई प्रेपोजिशन लग जाती है, ठीक है, जैसे गिव अप, गिव इन, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है। टेक केयर, ये भी आपने ध्यान रखना है। अब मैं आपको वो क्वेश्चन दिखाने जा रहा हूँ जो कि पिछले hssc exams में पूछे गए थे, उसके आधार पर जज करते हैं, तो देखते हैं। तो जो फर्स्ट पूछा गया था, don't dash your voice here, this is a library, ये इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसके आधार पर हमें ये पता चलता है कि ये टेंस से है, वर्ब से है। तो जो टेंस और वर्ब है वो भी आने वाले एग्जाम्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पेपर को भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते, तो इस पर भी हमें फोकस करना है। तो जो टेंस है और वर्ब है वो भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो, अ, चार ये चैप्टर, जो नेक्स्ट चैप्टर है जिसकी हम बात करने जा रहे हैं, अ, वो इसमें है and dash man is sure to be successful, industrious. तो देखो चारों ही वर्ड इंडस्ट्रियस है, it means it is from spellings. तो स्पेलिंग पर भी हमें काफ़ी फोकस करने की ज़रूरत है। अ, स्पेलिंग जैसे वैक्यूम की स्पेलिंग है, अ, जैसे सिगरेट की स्पेलिंग है, जैसे कमेटी की स्पेलिंग है, ये भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें he saw the bewildered look on my face, और इसमें बताया गया सिनोनिम बताना है, जो अंडरलाइन वर्ड है इसका हमने सिनोनिम बताना है। तो दूसरा जो चैप्टर है वो निकल के आया है सिनोनिम्स। तो अब ये, ये मत कहना कि अब वो तो आप तो सारे ही चैप्टर बता दिए, सारे तो करने ही करने हैं, पढ़ने ही पढ़ने हैं सारे तो, लेकिन इसमें मैं वो चैप्टर बता रहा हूँ जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिन पर हमें ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट इसमें है चूज़ the, uh, one. तो पहले ये इसमें आप देख लें, बिविल्डर्ड का इसमें मीनिंग भी बता दिया है, इसमें जो सिनोनिम्स है।
इसके अलावा हम बात करें नेक्स्ट में, choose the one word substitution for the following group of words, one word substitutions, ये भी इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चैप्टर जो आपने फोकस करना है वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस है। और जो नेक्स्ट चैप्टर है वो आप देख सकते हैं, इट्स फ्रॉम एंटोनिम्स, यानी विपरीतार्थक जिसको हम बोलते हैं। विपरीतार्थक भी हमारे लिए ज़रूरी है, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स। तो इसमें जो साथ साथ में सोल्व किया गया है ये, लेकिन इसमें मेन चीज़ है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये चैप्टर भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, एंटोनिम्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो एंटोनिम्स कहने का अर्थ है वोकैब पर काफ़ी फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो पेपर है ये बीए के ऊपर है, ग्रेजुएशन के ऊपर है। तो ग्रेजुएशन में जो क्लोजेज हैं, मोडाल्स हैं, एंटोनिम्स है, तो ये वोकैब हमारे लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। इसके अलावा यदि हम नेक्स्ट में बात करें, इसमें read the sentence to find out whether there is an error in it, the error if any will be one part of the sentence, mark the option. तो इसमें एरर बतानी है, तो एरर भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो पेपर सेटर है या hssc है ये मानता भी यदि बीए किसी ने क्लियर की है इसका मतलब है उसकी जो English है वो अच्छी खासी मिलेगी। तो इसलिए जो एरर है वो भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एरर के लिए आपको क्या करना होगा, जो बेसिक जो रूल्स हैं चैप्टर्स की वो आपको पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि जैसे क्रिकेट के आगे आर्टिकल का यूज नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें इस आपके लिए जानना ज़रूरी है। तो इस वीडियो में जो मैंने ये Topic बताया ये काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आने वाले इस एग्जाम्स के लिए। तो यही आप सभी के साथ में शेयर करना था। वीडियो अच्छी लगी channel को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching, thank you, good bye.